Hello all my friends, my name is Harsh Rathod और आप देख रहे हैं Natural Physics. सो आज हम लाए हैं लेक्चर नंबर 7 ऑफ पॉलिनॉमियल्स। तो लेक्चर नंबर 6 में हमने देखा था factorization of polynomials और इसमें भी हम factorization of polynomial देखने वाले हैं, बट ये थोड़ा हार्ड होगा पिछले लेक्चर से। तो पिछले लेक्चर में हमने छोटे छोटे पॉलिनॉमियल्स देखे थे, मतलब जिसमें दो तीन टर्म्स हो गए, बट इस लेक्चर में हम फोर फाइव टर्म्स की जो polynomial है उनका फैक्टराइजेशन करेंगे। तो ये थोड़ा ज़्यादा हार्ड होने वाला है, हार्ड नहीं कहूँगे बट बहुत लंबा है इसका प्रोसेस, ठीक है। तो आज हम यही क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करेंगे और शायद ये लेक्चर थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है, तो लास्ट तक ज़रूर देखना वीडियो। तो हम स्टार्ट करेंगे आज का ये लेक्चर और हम इसमें सिर्फ क्वेश्चन आंसर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एक फर्स्ट एक दो क्वेश्चन हम बहुत स्लोली सॉल्व करेंगे, समझ में आए इतना, तो उसके बाद हम थोड़ा फास्ट लेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो factorization of polynomial में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यही है, ठीक है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन सॉल्व करूँगा। What is the first question? X square minus x, x square minus x और इसका भी होल स्क्वायर है, उसके बाद minus eight, minus eight and x square minus x plus twelve, x square minus x plus twelve, शायद यही क्वेश्चन है, माइनस एक्स, हाँ ठीक है। तो ये ये बहुत लंबा चौड़ा polynomial है, तो इनका फैक्टर्स कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो आज हम यही पढ़ेंगे और दो तीन क्वेश्चन है मेरे पास, तो फर्स्ट इसको सॉल्व करेंगे। ये देखो, मैंने, अगर आपने ये लेक्चर नंबर सिक्स नहीं देखा है तो उसको जाके देख लो, तो ये आपको बहुत सिंपल लगेगा, ठीक है, और नहीं दिखा है तो थोड़ा सा हार्ड लगेगा, ठीक है। तो हम हमने क्या किया, यहाँ पर पहले देखो कोई चीज़ कॉमन है क्या, कोई चीज़ कॉमन है क्या। तो देखो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस एक्स यहाँ पर है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, वहाँ पर ऊपर पावर टू होने दो, एट होने दो, कुछ भी होने दो, वो भी टेंशन नहीं है। बट यहाँ पर ये जो नंबर है तो क्या ये इक्वल है? कोई भी रहने दो, यहाँ पर सपोज यहाँ पर टू होता है और यहाँ पर टू, तो वो इक्वल है क्या? कहीं पर इस polynomial में नंबर इक्वल है? हाँ, यहाँ पर x square minus x common है। तो हम क्या करेंगे, लेट, जैसे ये दोनों कॉमन है तो इनके लिए एक छोटा सा वर्ड कोई यूज कर लेंगे, जैसे कि ए बी सी डी या एम, ये ज़्यादातर एम यूज करते हैं। तो मैंने बोला कि let x square minus x be m, हमने इसको एम माना, ठीक है, इस पूरे इक्वेशन को हमने एम माना। तो ये कैसा हो जाएगा, ये पूरा क्या हो गया एम, तो हमने लिख दिया एम, और ये क्या है स्क्वायर, तो एम स्क्वायर माइनस एट, और ये क्या है एम, तो एट एम प्लस ट्वेल्व। तो ये हमारा इक्वेशन क्रिएट हो गया, ठीक है। हम दो डिवीजन कर देंगे इसमें, ठीक है, m square minus eight m. तो मैंने इसके पहले के वीडियो में बताया था कि जो फर्स्ट टर्म है और लास्ट टर्म है तो उनका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारा यहाँ पर प्रोडक्ट और सम क्या होगा, वो मिडल टर्म, मिडल टर्म हमारा सम होगा। तो सुनो, यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट क्या है, ट्वेल्व है, हमारा प्रोडक्ट है ट्वेल्व, सम क्या होना चाहिए एट, सम होना चाहिए हमारा एट। तो ऐसे दो नंबर जिसको मल्टीप्लाई करने के बाद ट्वेल्व आना चाहिए और सम करने के बाद एट आना चाहिए। तो देखो ट्वेल्व तो कैसे भी आ सकता है, जैसे कि सिक्स इंटू टू तो ट्वेल्व आएगा, बट यहाँ पर एट भी चाहिए, फोर इंटू थ्री भी होता है ट्वेल्व। हमें फोर इंटू थ्री को ऐड करने के बाद एट नहीं मिलेगा, बट देखो सिक्स इंटू टू होगा। अगर मैंने बोला कि सिक्स और टू, देखो यहाँ पर माइनस एट है, माइनस एट, तो हमारा सम माइनस एट होना चाहिए। Six into two it is twelve, और अगर यहाँ पर प्लस सिक्स और प्लस टू ले तो ये प्लस एट होगा, माइनस एट नहीं होगा। तो इसीलिए माइनस सिक्स और माइनस टू जब हम ऐड करेंगे तब क्या होगा, वो माइनस एट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर माइनस एट की जगह पर ये दोनों लिखेंगे, ठीक है। So m square minus six m minus two m plus twelve. तो एम जो होगा ये दोनों तरफ जाएगा, ये स्प्लिट हो जाएगा दोनों की तरफ, ये सिक्स की तरफ जाएगा और टू की तरफ। ओके, सो अभी सिर्फ आप दो टर्म्स को देखो, यहाँ पर ये जो दो टर्म्स हैं क्या है, m square minus six m और टू एम प्लस टू, ऐसे आप इनको सिर्फ दो टर्म्स ऐसे मान लो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कुछ कॉमन है क्या, कुछ कॉमन है, हाँ यहाँ पर m कॉमन है, यहाँ पर भी m है, यहाँ पर भी m है। तो हमने क्या कर दिया, यहाँ पर एम स्क्वायर ले सकते नहीं हम, यहाँ पर यहाँ पर हम एम स्क्वायर नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पर m है, यहाँ पर एम स्क्वायर है, एम स्क्वायर सिर्फ यहाँ पर है, ठीक है। तो हम सिर्फ m लेंगे, तो m यहाँ पर हो गया, तो m इसमें से गया एम स्क्वायर में से, तो यहाँ पर m बचा माइनस सिक्स और ये वाला m यहाँ पर है, तो हम ये हमारा ये ब्रैकेट पूरा हो जाएगा। इसके बाद ये माइनस का साइन यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या कॉमन है, यहाँ पर m कॉमन नहीं है, यहाँ पर टू कॉमन हो सकता है। देखो टू ट्वेल्व के टेबल, टू के टेबल में ट्वेल्व आता है, ठीक है, तो टू सिक्स तो टू हमने कॉमन ले लिया, m प्लस यहाँ पर क्या होगा, अगर टू यहाँ पर हो गया तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स, कि जब हम टू को m से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा माइनस टू एम, और टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब क्या होगा ट्वेल्व, ठीक है, इसलिए हम ले लिया। तो देखो अभी और एक चीज़ नोटिस करना कि यहाँ पर ये साइन प्लस का मत देना, हमेशा ये कंफर्म नहीं होगा कि यहाँ पर जो साइन है वो यहाँ पर आएगा, ऐसा नहीं। आप इसकी फर्स्ट साइन देखो, यहाँ पर माइनस है, अगर हमने यहाँ पर प्लस किया तो ये क्या हो जाएगा, प्लस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, तो ये गलत होगा। यहाँ पर हमें चाहिए प्लस, तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा माइनस। तब जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो minus two into minus six that is equal to minus नहीं आएगा, वो प्लस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेंगे माइनस माइनस, तब बाद में जाके यहाँ पर प्लस ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है, जब ब्रैकेट खोलेंगे तब। तो अभी इसके बाद अभी ये दोनों ब्रैकेट है, कॉमन है, माइनस सिक्स माइनस सिक्स, तो एम माइनस सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इन दोनों ब्रैकेट में से एक कॉमन ले लिया और ये जो बाकी का है वो हमने साइड में लिख दिया। तो यही आपका फैक्टर हो जाएगा, यही आपका। यहाँ पर क्या स्टॉप करें, हमने इसके पिछले लेक्चर में यहाँ तक देखा था, यहाँ तक, बट आज के इस लेक्चर में इससे भी थोड़ा ज़्यादा एडवांस थोड़ा लंबा देखने जा रहे हैं। अभी m माइनस, यहाँ पर तो फैक्टर खत्म हो गया है, यहाँ पर फैक्टर खत्म हो गया है, बट भाई हमने क्या किया था यहाँ पर, let x square minus x be m, यहाँ पर हमें, हमने m को x square minus x consider किया था, बट हमें, हमने क्वेश्चन में नहीं दिया कि इसको m कंसिडर करो करके, कहीं पर दिया नहीं, हमने सिर्फ लेट सिर्फ अज्यूम किया था हमने। तो इस इक्वेशन को यहाँ पर स्प्लिट करना पड़ेगा, यहाँ पर रखना पड़ेगा। तो सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ, uh, क्या है, x square minus x on the place, on the place of m, ठीक है। तो क्या हो गया ये, uh, यहाँ पर हो जाएगा x square, uh, minus x minus six, तो ये यहाँ पर हो जाएगा x square minus x minus six, तो यहाँ पर x square minus x minus two, तो ये आपका स्प्लिट हो जाएगा। और यही आंसर नहीं है, और है, सुनो, अब ये हमारे दो टर्म्स हो गए, ये दो हमारे इक्वेशंस हो गए, ठीक है। तो इसको भी हम इस मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि हाँ पता है थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा, ज़्यादा टेंशन मत लो, इजीली समझ में आएगा। देखो हमने क्या किया, अब ये एक्स स्क्वायर है, first term and last term क्या है इसका वन है, सिक्स है, तो इसका प्रोडक्ट क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो सिक्स हमारा प्रोडक्ट सिक्स आना चाहिए और एडिशन कितना आना चाहिए, वन, वो भी माइनस वन। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे यहाँ पर x square, x square minus, uh, six, six x plus x, उसके बाद माइनस सिक्स, तो ये हमारा एक टर्म हो गया। कैसे, देखो भाई, जब हम, अम, सिक्स इंटू वन करेंगे तब क्या आएगा, सिक्स आएगा, minus six, minus six into one that is minus six, and जब हम इनको ऐड करेंगे तब ये माइनस सिक्स और प्लस वन क्या होगा, फाइव। एक सेकंड ना, गलत हो गया, हमें यहाँ पर माइनस वन चाहिए। हाँ एक सेकंड, थ्री इंटू टू हो सकता है, यहाँ पर आप थ्री, ये, अ, three x plus two x, हाँ सॉरी एक गलती हो गई, ठीक है। इसके बाद ये सॉल्व कर दिया, अभी हमें ये भी सॉल्व करना पड़ेगा भाई, तो यहाँ पर आ जाएगा, थोड़े छोटे, अ, वर्ड्स में लिखूंगा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का यहाँ पर ले लो, इसके बाद first term last term multiply कर तो कितना आएगा, यहाँ पर वन है, टू माइनस टू, तो प्रोडक्ट हमारा माइनस टू है, और यहाँ पर क्या है, मिडल टर्म वन एक्स, तो वन एक्स को कैसे लिखे भाई, ये क्या होगा प्रोडक्ट माइनस टू, इसका होना चाहिए one, so two, uh, minus two into one, yes it is right. So मैंने बोला, uh, यहाँ पर x square minus two x plus x minus two, ठीक है, इतना समझ गए। इसके बाद राइट तो चल रहे हैं ना, हाँ ठीक है। इसके बाद इसके बाद क्या है, देखो अभी इनको स्प्लिट कर देंगे, ये वाला और ये वाला इसको स्प्लिट कर देंगे। तो देखो यहाँ पर x कॉमन है, यहाँ पर x स्क्वायर थ्री एक्स, तो यहाँ पर x कॉमन आ गया। इसके बाद यहाँ पर ब्रैकेट में लेंगे x माइनस थ्री, एक्स यहाँ पर चला गया दूसरा। इसके बाद प्लस टू को अगर हमने बाहर लिया, प्लस टू को अगर हमने बाहर लिया तो यहाँ पर अंदर क्या रह जाएगा x, और प्लस टू को बाहर लिया मतलब टू इंटू थ्री अगर हम हमने किया तो सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा थ्री, ठीक है। कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बाद हम लेंगे दूसरा ब्रैकेट, ये वाला सॉल्व करेंगे, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर नहीं आएगा, यहाँ पर हम बाहर लेंगे एक्स और एक्स माइनस टू अंदर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्या है, यहाँ पर कुछ बाहर हो सकता है नहीं, तो हम लेंगे यहाँ पर है प्लस वन, तो हम प्लस वन को लेंगे बाहर, तो x माइनस टू ये हो जाएगा अंदर, ठीक है। इतना समझ गए, ओके। सुनाओ अभी मुझे बताओ कि यहाँ पर क्या कॉमन दिख रहा है आपको, यहाँ पर क्या कॉमन है, तो भाई यहाँ पर कॉमन है हमारा x माइनस थ्री, ठीक है, x माइनस थ्री कॉमन है, और एक कॉमन हो गया तो यहाँ पर दूसरा गायब, ऐसे बोल सकते हैं हम। फिर बा, बाकी क्या क्या बचा, x प्लस टू बचा, तो x प्लस टू को यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पर क्या कॉमन है, यहाँ पर हमारा कॉमन है x माइनस टू, ठीक है, यहाँ पर क्या बचा, x प्लस वन। तो यही हमारा हो जाएगा फाइनल एंड फाइनल आंसर, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन खत्म होता है। आई होप सो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो या पूरा फिर से देखो, ठीक है। एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दस मिनट लगे और बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। सो दूसरे तो क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ओके। सो दूसरे क्वेश्चन बढ़े। ये लेक्चर शायद सबसे बड़ा होने वाला है मेरा आज तक का। तो अभी हम शायद आपको समझ में आया होगा, तो अभी हम थोड़ा फास्ट फास्ट सॉल्व करेंगे, ठीक है। पर मैं जो क्वेश्चन यहाँ पर लिखूंगा तो आप एक बार खुद ट्राई करना वो क्वेश्चन, वीडियो को पॉज कर, ठीक है। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड जो हमारा क्वेश्चन होने वाला है वो है x minus five square, x minus five whole square, उसके बाद minus five x minus minus five x minus twenty five, और उसके बाद है minus twenty four, minus twenty four. तो जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कुछ कॉमन है क्या, अभी हमें कॉमन नहीं दिख रहा है, तो हम पहले कॉमन निकालेंगे इसमें से। देखो x माइनस फाइव, इसमें से कुछ कॉमन निकलेगा नहीं, ठीक है। तो माइनस, देखो अभी यहाँ पर फाइव, यहाँ पर फाइव कॉमन है, फाइव यहाँ पर अगर हमने कॉमन लिया तो यहाँ पर बचेगा x माइनस, ये ट्वेंटी फाइव में से कॉमन फाइव कॉमन जाएगा तो यहाँ पर बचेगा फाइव, मतलब five into x that is five x and five into five that is twenty five, तो वैसे का वैसे है, और ये ट्वेंटी फोर नीचे ले लो, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद लेट हमने एज्यूम किया, let X minus five is equal to P, ठीक है। ये जो हमारा x minus five है यहाँ पर और यहाँ पर, ये कॉमन हो गया, तो हमने इन इसको अज्यूम किया p एक वेरिएबल करके, ठीक है। तो p square minus five p minus twenty four, ये हमारा इक्वेशन हो गया, ठीक है। इसके बाद इनका हम प्रोडक्ट निकालेंगे, फर्स्ट टर्म लास्ट टर्म कितना होगा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर वन है तो ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर हमारा प्रोडक्ट हो गया, p is equal to twenty four. और सम, सम क्या है, सम क्या होना चाहिए, माइनस फाइव और ये ट्वेंटी फोर, तो ये क्या हो सकता है, कौन से टेबल में आएगा twenty four, that is eight three twenty four आएगा। और uh, अगर हमने लिया माइनस एट पी और प्लस थ्री पी तो वो माइनस फाइव पी होगा, ठीक है। तो हमने लिख दिया फाइव स्क्वायर माइनस, ये मत लिखना, ये मत लिखना, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया एट पी प्लस फाइव नहीं, यहाँ पर आएगा थ्री, थ्री पी, ये माइनस ट्वेंटी फोर यहाँ का है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्या होगा, देखो यहाँ पर पी को हमने कॉमन ले लिया, इसके बाद पी माइनस एट यहाँ पर बचा, इसके बाद हम क्या लेंगे, इस थ्री को कॉमन लेंगे, प्लस थ्री, और पी बचा, थ्री में से ये थ्री यहाँ पर बाहर कॉमन आया। अभी ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाय थ्री कितना हुआ है, तो वो होता है माइनस, अभी यहाँ पर एट हो गया, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर ये दोनों same term, so p minus eight यहाँ पर सेम टर्म हो गया और यहाँ पर हो गया पी प्लस थ्री। तो भाई हमने यहाँ पर आंसर ढूंढ लिया है, बट इसको भी सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा फिर, फिर से वैल्यू। अभी क्या है, हमने क्या लिया था, x minus पी को, x minus five को पी कंसिडर किया था। तो देखो अगर मैंने बोला कि x minus five जो है minus eight, x minus five को पी की जगह पर कंसिडर किया तो यहाँ माइनस एट यहाँ पर आया। इसके बाद x minus five plus three, तो इसको हमने कंसिडर किया फिर से, ओके। फिर यहाँ से सॉल्व करना पड़ेगा अभी। अभी ये एक स्पेशल टर्म हो गया, ये एक स्पेशल टर्म हो गया, कैसे, और इसको हम बहुत इजी से सॉल्व कर सकते हैं। देखो मैंने इसके पहले बताया था कि लास्ट टर्म और मिडल टर्म और क्या फर्स्ट टर्म, तो इनका कुछ तो भी रहता है, बट यहाँ पर कुछ नहीं है, क्योंकि बताओ देखो यहाँ पर क्या वेरिएबल है, फाइव के साथ नहीं है, मिडल टर्म के पास तो वेरिएबल ही नहीं है, लास्ट टर्म के पास वेरिएबल है नहीं है, तो डायरेक्टली आप क्या कर दो, इनको ऐड कर दो, दोनों क्या है, लाइक टर्म है, लाइक टर्म को हमेशा ऐड होता है, तो x minus थर्टीन हो जाएगा ये, और इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा x minus two. Okay, so यहाँ पर हमारा ये फैक्टर निकल के आता है x minus thirteen and x minus two are the factor of x minus five whole square minus five x minus twenty five minus twenty four, तो इसका होल स्क्वायर निकाले, ठीक है, फैक्टर्स हो गए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, एक बार फिर से देख लो पॉज करके। तो फ्रेंड्स अब अभी तक सॉल्व कर चुके हैं दो एग्जाम्पल, तो अभी और दो सॉल्व करने हैं, लास्ट दो एग्जाम्पल, और उसके बाद ये वीडियो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है that is y square plus five y, second मतलब थर्ड क्वेश्चन है हमारा ये, तो वो है एक minute, y square, y square plus five y bracket कर दो, फिर उसके बाद है y square plus five y minus two और बाहर हमारे पास है minus twenty four. All right, ठीक है। तो ये हमारे पास एक क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करेंगे। तो पहले एक बार आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर हम सॉल्व करेंगे। ओके, ठीक है, I hope so आपने किया होगा। तो देखो यहाँ पर क्या है, हम पहले देखेंगे कि कॉमन चीज़ें क्या क्या है। तो देखो यहाँ पर कॉमन है ये y square plus five y, यहाँ पर भी y square plus five y है, तो हम इसको कॉमन लिख देंगे। Let y square plus five y is equal to m. Okay, m को हमने इसको डिफाइन करने के लिए लिया है, ठीक है। तो मैं बोलूँगा m bracket में m minus two minus twenty four, ठीक है। ये ब्रैकेट मैंने क्यों लिया अभी मैं आपको बताऊंगा। देखो ये ब्रैकेट में m है और m ये टू है, ठीक है, इसलिए मैंने ब्रैकेट लिया है। और देखो अब जब हम m इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो m इससे मल्टीप्लाई होगा, तो क्या होगा, m into m that is m square, और m minus two से मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, माइनस टू एम और ये माइनस ट्वेंटी फोर यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद इसके बाद क्या आएगा, हमें फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म देखना है। इसका लास्ट टर्म है ट्वेंटी फोर, फर्स्ट टर्म क्या है, वन है, कोएफिशिएंट कोएफिशिएंट देखना है सिर्फ हमें इनका। तो यहाँ पर one into twenty four that is twenty four. So हमारा प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, माइनस ट्वेंटी फोर, और सम क्या होना चाहिए, माइनस टू। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसका मल्टीप्लिकेशन ट्वेंटी फोर आएगा और सम टू आएगा। Twenty four, twelve into two that is twenty four, but twelve minus two that is ten, तो ये नहीं आएगा। तो दूसरा कौन सा हो सकता है हमारा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, यस सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। अगर आ, मैंने लिया एम स्क्वायर सिक्स फोर ज़ा, मतलब माइनस सिक्स एम अगर लिया और प्लस फोर एम लिया तो ये देखो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आएगा, और जब हम इनको ऐड करेंगे माइनस सिक्स प्लस फोर तो ये हो जाएगा टू एम। ओके, सो हम ले सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद ये दोनों टर्म ये दोनों टर्म इक्वल हो जाएंगे, मतलब हम स्प्लिट कर देंगे इनको, इक्वल नहीं होंगे। तो इनमें से हम कॉमन देखेंगे, एम माइनस सिक्स, ये एम यहाँ पर गए, ठीक है, कॉमन लिया है ना। इसके बाद प्लस जो भी साइन यहाँ पर है वहाँ वो यहाँ पर ले लो। इसके बाद इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर क्या कॉमन है, हाँ यहाँ पर फोर कॉमन हो सकता है। देखो एम माइनस ट्वेंटी फोर में फोर के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, हाँ फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर that is, so यहाँ पर हम लेंगे सिक्स, ठीक है। तो जब हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। ओके, तो अभी जो भी बचा है वो लिख दो, क्या बचा है, आ, हम एम माइनस सिक्स को कॉमन लिख सकते हैं, कॉमन लेंगे इन दोनों में से, तो एम प्लस फोर बचा, तो एम प्लस फोर यहाँ पर लिख देंगे। ओके, now here हमने देखा था y square plus five y is equal to m, तो इसको सब्सटीट्यूट अगर हमने यहाँ किया, यहाँ पर सब्सटीट्यूटिंग Substituting the value of y square plus five y as m, m s, m s लिख सकते हो, विथ, विथ लिखो यहाँ पर, विथ एम लिखो। ओके, सो अभी इसको सब्सटीट्यूट करना है हमें, तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह पर y square plus five y लिखेंगे। So, uh, y square plus five y minus six, ये एक ब्रैकेट हो जाएगा। फिर उसके बाद y square plus five y plus four, ठीक है, ये हो जाएगा। अभी मुझे बताओ, यहाँ पर वाई स्क्वायर का वाई स्क्वायर, अभी यहाँ पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट टर्म का कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई करो, यहाँ पर वन है, यहाँ पर सिक्स है, तो इसका प्रोडक्ट क्या होगा सिक्स, एडिशन को क्या होगा फाइव, वो भी प्लस फाइव। तो ऐसे कौन से नंबर है जिसको मल्टीप्लाई करने के बाद, अ, सिक्स आए और ऐड करने के बाद फाइव आए, तो भाई ऐसे सिर्फ I think so एक ही नंबर है, एक ही नंबर है। ऐसे आप बोल सकते हो कि three into two, three into two that is six and three plus, uh, two that is five, पर यहाँ पर, uh, वो माइनस माइनस होना चाहिए, बट हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि अगर हमने माइनस थ्री और माइनस टू लिए तो यहाँ पर माइनस फाइव होगा वो, ठीक है, तो ऐसा हम नहीं कर सकते। तो हम यहाँ पर लिखेंगे plus six y minus y minus six. देखो मैंने यहाँ पर ये क्यों लिया कि देखो अगर हमने, आ, सिक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस सिक्स आएगा और six minus one that is five, plus five होगा। बट अगर हमने माइनस थ्री और माइनस टू लिया होता तो वहाँ पर माइनस फाइव आता, पर हमें यहाँ पर प्लस वाई चाहिए, ठीक है। तो अभी इसके बाद, आ, इसको भी करना पड़ेगा सब्सटीट्यूट। यहाँ पर कितना होगा, that is four, product four आएगा और यहाँ पर सम फाइव चाहिए। तो ऐसा कौन सा टेबल है जिसके अंदर, मतलब ऐसा कौन सा नंबर है जिसको मल्टीप्लाई करने के बाद फोर आना चाहिए और ऐड करने के बाद फाइव आए, तो ऐसा शायद I think so that is nothing but four, इसके अंदर भी फोर ही आएगा। ओके, सो, मैंने लिया y square plus four y plus y plus four. जब हम वाई को फोर से ऐड करेंगे तब ये फाइव वाई हो जाएगा, ठीक है, और ये फोर तो है, four into one that is four. Okay, so इसके आगे इसको फिर से एक ब्रैकेट में लिखो और इन दोनों में से कॉमन, कॉमन वाई है, उसके बाद वाई प्लस सिक्स, इसमें कॉमन वन कुछ है नहीं तो हम वन लिख लेंगे, वाई माइनस सिक्स, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। यहाँ पर दूसरा ब्रैकेट, इसमें कॉमन है वाई, तो वाई प्लस फोर ये यहाँ पर आ जाएगा ब्रैकेट में, यहाँ पर कुछ नहीं है तो plus one y plus four, ठीक है। तो अभी सुनो यहाँ पर कॉमन क्या क्या है वो चुपचाप लिख देंगे। देखो यहाँ पर कॉमन क्या है, y, y plus six common है, ये यहाँ पर y plus six common है तो ये कट गया ऐसा समझ लो, और क्या रह गया y minus six, y minus one है, y minus one, तो हमने ये लिख दिया। इसमें क्या है, y plus four common है, दूसरा y plus four cancel, और ये y plus one रह गया तो y plus one, तो यही आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। ओके ऑल राइट, आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। इसके बाद वाले लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, बट not the least. इसके बाद भी बहुत सारे क्वेश्चन, बट वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हम आज सिर्फ चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो तीन हो चुके हैं उसमें से। एक लास्ट क्वेश्चन है जो कभी-कभी हार्ड लग सकता है बट है नहीं, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, इसलिए मैंने बोला है लास्ट क्वेश्चन। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आपको ऐसा लगेगा कि ये पहले से ही फैक्टराइज है, नहीं ये फैक्टराइज नहीं है, इसको फैक्टराइज करना है। y plus two y minus three, फिर उसके बाद y minus eight, उसके बाद y plus three और प्लस फिफ्टी सिक्स, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको हमें करना है सॉल्व, तो भाई करो फिर। तो हमने क्या किया बेसिकली पहले आ, हमने आ, इसको ही फिर से लिख दिया नीचे, बट थोड़ा सा चेंज करके y minus two, इसके बाद ये जो थ्री थ्री है ये पास लाएंगे, क्यों पास लाएंगे मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। y minus three, y plus three अंदर प्लस थ्री और y minus three, इसके बाद y minus eight plus fifty six, okay. Now अगर हमने बोला कि ये दो टर्म और ये दो टर्म अलग अलग ले लेंगे हम, ये दो टर्म अलग अलग ले लेंगे और ये दो टर्म अलग अलग लेंगे, तो देखो ये अगर हमने माना पूरा एक ही टर्म, सिर्फ मानने के लिए, ऐसा ही नहीं तो सिर्फ मानो, तो y अगर हम दोनों ब्रैकेट को खोलेंगे तो क्या होगा, y into y that is y square, y square, इन दोनों को एक ब्रैकेट में लिखेंगे, ठीक है। Y into y is y square and y y plus two y that is y plus two, y into two y that is two y, okay. इसके बाद ये थ्री इंटू वाई होगा that is plus three y, और y into two that is, sorry three into two होगा ना, that is six, so plus six, और यहाँ पर हमारा ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। इसके बाद दूसरा ब्रैकेट इसके लिए y square minus three y minus eight y Eight one sixty twenty four plus twenty four और प्लस फिफ्टी सिक्स, शायद प्लस होगा ना, मल्टीप्लाई है यहाँ पर माइनस माइनस का, माइनस ट्वेंटी फोर है यहाँ पर, ठीक है, हाँ माइनस ट्वेंटी फोर, यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फोर आएगा। इसके बाद यहाँ पर <clears throat> ठीक है, तो पहले इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने का कोई ज़रूरत नहीं, देखो वाई स्क्वायर ये दोनों सेम टर्म है, इक्वल टर्म है, लाइक टर्म है, तो इसको कर दो डायरेक्टली ऐड, तो ये हो जाएगा फाइव वाई प्लस सिक्स, और इसका क्या होगा वाई स्क्वायर, इन ये भी लाइक टर्म है, ऐड करो, कितना होगा ये माइनस थ्री, माइनस देखो यहाँ पर माइनस थ्री है, एक सेकंड, हाँ यहाँ पर माइनस थ्री है, प्लस एट वाई, अरे यार यही तो गलती हो जाती है, प्लस एट वाई है यहाँ पर, प्लस एट वाई, तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव वाई, ठीक है, यहाँ पर माइनस फाइव वाई हो जाएगा, माइनस की प्लस, प्लस प्लस कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, प्लस फाइव वाई हो जाएगा। उसके बाद ये माइनस ट्वेंटी फोर यहाँ पर ले लो, ओके, तो इसके बाद ये फिफ्टी सिक्स बाहर का बाहर। अभी यहाँ पर कोई सेम टर्म है, हाँ ये वाला और ये वाला टर्म सेम है, तो इसकी जगह पर हम आ, कोई एक नाम लिख देंगे, जैसे कि let let y square plus five y is equal to m, ज़्यादातर एम लिखते हैं यहाँ पर, इजी होता है वो लिखने में, ठीक है। तो मैंने लिख दिया एम प्लस सिक्स, ठीक है। इसके बाद हमारा हो गया m, m minus twenty four और प्लस फिफ्टी सिक्स, ठीक है, यहाँ पर इतना समझ गए। इसके बाद अगर आ, हमने ब्रैकेट को खोला, इस ब्रैकेट को खोल दिया, तो आ, ये क्या होगा, इन दोनों ब्रैकेट को हमने खोल दिया तो क्या होगा, m into m that is m square, फिर उसके बाद m into six that is plus six m, उसके बाद ये twenty four into m that is minus twenty four m, और twenty four into six that is twenty four into six, हाँ that is minus one forty four, I think so, हाँ करेक्ट है, हाँ, और ये फिफ्टी सिक्स यहाँ का यहाँ, ठीक है फिफ्टी सिक्स। इसके बाद एम स्क्वायर, एम स्क्वायर की जगह पर ये सिक्स एम और ये दोनों क्या है, लाइक टर्म है, तो कर दो, ये हो जाएगा एटीन एम। उसके बाद ये इन दोनों को ऐड कर दो, कितना होगा minus one four four plus fifty six, that is equal to eighty eight, eighty eight तो होनी चाहिए, एक सेकंड एक सेकंड, एटी एट नहीं होगी शायद, एक गलती हो गई यहाँ पर, ठीक है, one forty four minus fifty six कर दो, सो फिफ्टी सिक्स, हाँ एटी एट, यहाँ पर आएगा एटी एट, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो देखो अब हमारे पास एक नई इक्वेशन आ चुकी है, तो m square minus eighteen m minus eighty eight, तो यहाँ पर लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट, अभी उसका कोएफिशिएंट वन है तो यहाँ पर एटी एट ही आएगा, तो प्रोडक्ट एटी एट और एडिशन एटीन होना चाहिए। तो एटी एट किसके टेबल में आता है, जैसे कि ट्वेंटी टू के टेबल में आता है, ट्वेंटी टू फोर ज़ा एटी एट, और ट्वेंटी टू में से फोर अगर हमने सब्ट्रैक्ट किए तो एटीन आएगा। तो मैंने बोल दिया कि m square minus twenty two m plus four m minus eighty eight, ठीक है। इसके बाद एम स्क्वायर, यहाँ पर एम स्क्वायर नहीं आएगा, हम ब्रैकेट में लिखेंगे, एम बाहर आ जाएगा, फिर उसके बाद एम माइनस ट्वेंटी टू और यहाँ पर plus four m minus twenty two, क्यों? क्योंकि जब हम माइनस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो माइनस एटी एट आएगा। अभी ये दोनों कॉमन है तो कॉमन लिख देंगे एम माइनस ट्वेंटी टू, इसके बाद एम प्लस फोर आ जाएगा, तो ये हमारा यहाँ पर सॉल्व हो जाता है। बट हमें सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा फिर से वैल्यू, तो यहाँ पर लिखना substituting the value of y square plus five y, ठीक है। तो हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो that is equal to y square plus five y minus twenty two, ये हो जाएगा इतना, और फिर y square plus five y minus twenty two, twenty two नहीं, यहाँ पर आएगा प्लस फोर, प्लस फोर, ये हमारा इतना हो जाएगा। इसके बाद अभी इनका भी फिर से ऐसे स्कैटर करना पड़ेगा अलग अलग, तो ये थोड़ा लाइन इरेज करनी पड़ेगी, ठीक है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, तो वाई स्क्वायर प्लस फाइव इसको स्कैटर करो। अभी देखो इसका फर्स्ट टर्म, इसका last term, that is equal to twenty two, twenty two इसका प्रोडक्ट आएगा और सम आएगा फाइव, तो मैंने लिख दिया वाई स्क्वायर, सम कितना आएगा फाइव, ट्वेंटी टू इसका प्रोडक्ट आना चाहिए, तो क्या आएगा, आई थिंक सो नहीं, ऐसा कोई नंबर नहीं है जिस जो आ सके जिसका प्रोडक्ट हो ट्वेंटी टू और सम हो फाइव, ऐसा कोई नंबर नहीं है। तो हम इसको वैसे का वैसे लिख देंगे, plus five y minus twenty two, ठीक है। इसको, इसका हो सकता है क्या, इसका देखेंगे पहले, तो वाई स्क्वायर का वाई स्क्वायर और फाइव फोर ज़ा, देखो फोर वन ज़ा, हाँ हो सकता है ये, इसका हो सकता है four y plus y plus four. देखो फोर वन ज़ा that is four and four plus one that is five, okay तो ये हो गया। इसके बाद ये वैसे का वैसा y square plus five y minus twenty two, उसके बाद ये, तो ये कॉमन आ गया y यहाँ पर, और यहाँ पर अंदर रह गया y plus four plus one, यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं है तो हम वन ले लेंगे बाहर, y plus four अंदर और ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद ये वैसे का वैसा ही आएगा लास्ट तक इसका आंसर, ये यहाँ पर इसका फाइनल आंसर हो गया है इसका सिर्फ। तो यहाँ पर कॉमन क्या है, y प्लस फोर कॉमन है, उसके बाद y प्लस वन हो गया, तो इसका फाइनल आंसर यही होगा आपका, ठीक है। आज का वीडियो बहुत लंबा था, तो अगर आपको ये समझ में आया तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, पूरा समझो, फिर उसके बाद नोटबुक में कॉपी करना, ठीक है। I hope so, I hope so आपको समझ में आया होगा आज का ये lecture. If you like this video then subscribe to this channel and also share this video to your friend circle and जो भी पढ़ता है आपके पास तो ठीक है उनको शेयर करना, बताना आपकी क्लास में हमारे चैनल के बारे में। So thanks for watching this video and please subscribe to this channel.